1905 का साल, बंगाल का विभाजन कर ईस्ट और वेस्ट बंगाल में बांटा जा रहा था। जनता सड़कों पर थी और इसी दौरान 12 साल का एक लड़का ढाका पहुंचता है। उद्देश्य था पढ़ाई करना। मुश्किल से स्कॉलरशिप का इंतजाम हो पाया था इसके लिए। 12 साल का वो लड़का अपने सभी सहपाठियों के साथ आंदोलन में कूद गया और फिर जैसा कि अपेक्षित ही था, उस लड़के को कॉलेज से निष्कासित कर दिया गया, स्कॉलरशिप भी उसकी छीन ली गई। आगे जाकर यही लड़का भारत का एक महान वैज्ञानिक बना, रमन और चंद्रशेखर जैसे दिग्गजों की श्रेणी का। कार्य का क्षेत्र विज्ञान था, लेकिन देश आज़ादी की लड़ाई से गुजर रहा था, इसीलिए राजनीति से भी गुरेज नहीं की इन्होंने। और एक ऐसा वक्त भी आया कि यही व्यक्ति भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से तक भिड़ गया। नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानी। आज 16 फरवरी है और आज की तारीख का संबंध है एक भारतीय वैज्ञानिक से। बांग्लादेश की राजधानी ढाका के नजदीक एक गांव है शावरा टोली। यहाँ जगन्नाथ साहा और भुवनेश्वरी देवी के घर 6 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को एक बच्चे का जन्म हुआ। बच्चे का नाम रखा गया मेघनाद। बादलों की गर्जना के नाम वाला ये बच्चा हमेशा आसमान की ओर ही निहारता रहा। स्कूल गया तो टीचर से पहला प्रश्न भी यही पूछा कि ये सूरज के आसपास जो रोशनी का चक्र बनता है, इसकी वजह क्या है। टीचर कुछ जवाब तो नहीं दे पाए, लेकिन ये समझ गए कि मेघनाद का आगे पढ़ना बहुत जरूरी है, होनहार है। इन्हीं टीचर ने मेघनाद के बड़े भाई को समझाया कि अगर ये बच्चा पढ़ पाया तो ये बहुत होनहार साबित हो सकता है। पिता के पास पैसे थे नहीं मेघनाद के, बड़ी मुश्किल से घर का गुजारा चला पाते थे। ऐसे में मेघनाद की मदद को आगे आए डॉक्टर अनंत कुमार दास। डॉक्टर दास ने ना केवल मेघनाद का एक अंग्रेजी स्कूल में दाखिला कराया, बल्कि उसे अपने घर रहने का आसरा भी दिया। आठवीं तक लोकल स्कूल में शिक्षा प्राप्त करने के बाद मेघनाद ने ढाका के हाई स्कूल में दाखिला लिया। चूंकि आठवीं में मेघनाद पूरे ढाका में प्रथम आए, इसीलिए उन्हें आगे की पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप भी मिली। वहां 1905 में बंगाल के विभाजन के बाद जो आंदोलन शुरू हुआ, उसमें बढ़ चढ़कर उन्होंने हिस्सा लिया। 1911 में मेघनाद साहा ने ढाका कॉलेज से ग्रेजुएशन की डिग्री ली। अपने प्रिय विषय गणित और फिजिक्स में प्रथम भी आए। फिर प्रेसिडेंसी कॉलेज कलकत्ता विश्वविद्यालय में दाखिला लिया। 1913 में मिक्स्ड मैथमेटिक्स में बैचलर की डिग्री ले ली उन्होंने और इस दौरान ईडन हिंदू हॉस्टल में रहे। लेकिन जाति के चलते उन्हें यहाँ भी भेदभाव सहना पड़ा। इतना होनहार व्यक्ति आगे चल के वैज्ञानिक बनने वाला है, किस चीज के लिए टोका जा रहा है उसे? जाति। साहब पिछड़ी समझे जाने वाली जाति से आते थे, इसीलिए ईडन हॉस्टल में लड़कों ने उनके साथ खाना खाने से इनकार किया।
हॉस्टल में देवी सरस्वती का एक मंदिर था। साहा देवी सरस्वती की पूजा करने जाते तो वहां के पंडित उन्हें पूजा करने से भी रोकते। प्रेसिडेंसी कॉलेज में साहा के सहपाठी थे Satyendra nath Bose. इन्होंने ही आगे चलकर Bose-Einstein Condensate की खोज की थी। इतना ही नहीं, प्रेसिडेंसी कॉलेज में साहा को डॉक्टर जगदीश चंद्र बसु का साथ में मिला, जो तब वहां शिक्षक के रूप में पढ़ाया करते थे। साहा के एक ग्रेजुएट छात्र से प्रोफेशनल फिजिसिस्ट बनने का जो सफर है वो बहुत अनूठा था। एमएससी की डिग्री लेने के बाद 1916 में साहा ने कलकत्ता यूनिवर्सिटी के कॉलेज ऑफ साइंस में एक लेक्चरर के रूप में पढ़ाना शुरू किया। शुरुआत में उनका रुझान गणित की ओर था, लेकिन एक साल बाद उन्हें फिजिक्स के डिपार्टमेंट में ट्रांसफर कर दिया गया, जहां वो स्पेक्ट्रोस्कोपी और थर्मोडायनेमिक्स जैसे विषयों को पढ़ाने लगे। उन दिनों यूरोपियन साइंटिफिक लिटरेचर का मिलना बहुत कठिन था हिंदुस्तान में। कलकत्ता की लाइब्रेरी में बहुत सारी किताबें थीं, लेकिन उनके अंग्रेजी अनुवाद मिलना कठिन हुआ करता था क्योंकि वो और यूरोपियन भाषाओं में होते थे। तब साहा ने एक ऑस्ट्रियन वैज्ञानिक पॉल जोहान की मदद ली। पॉल जोहान ने उन्हें मैक्स प्लांक की एक किताब ट्रीटी ऑन थर्मोडायनेमिक्स का अंग्रेजी ट्रांसलेशन मुहैया करवाया। प्रेसिडेंसी कॉलेज में वीना से लौटे एक जर्मन केमिस्ट की मदद से साहा ने जर्मन भाषा सीखी। इसके चलते उनके सहपाठी उन्हें आइगनशाफन कहकर बुलाया करते। जर्मन भाषा के शब्द का अर्थ था गुण। साहा को जर्मन भाषा सीखने का फायदा मिला 1919 में, जब उन्होंने Satyendra nath Bose के साथ मिलकर आइंस्टीन की रिलेटिविटी के सिद्धांत के पेपर का पहला अंग्रेजी अनुवाद पेश किया। साथ ही साहा अपनी रिसर्च भी जारी रखे हुए थे, लेकिन बजट की कमी के चलते उनके रिसर्च पेपर छप ही नहीं पाते थे। 1919 में उन्हें प्रेमचंद स्कॉलरशिप के लिए चयनित किया गया, जिसके कारण उन्हें विदेश में जाकर यूरोप की बड़ी लैब्स में काम करने का मौका मिला। इसी समय पर साहा ने लाइट की क्लासिकल थ्योरी से उपजे अंतर्विरोधों पर काम करना शुरू किया। पहले समझते हैं कि सवाल क्या था जिसे सुलझाने के पीछे मेघनाथ साहा लगे हुए थे। आइंस्टीन की रिलेटिविटी की थ्योरी आने से पहले क्लासिकल थ्योरी से काम चलाया जाता था। तब बहुत से शक्तिशाली दूरबीन बन चुके थे जिनसे आकाशगंगा में मौजूद दूर के तारों और ग्रहों को देखा जा सकता था। इन खगोल पिंडों से जो रोशनी निकलती थी उन्हें Stellar Spectra नाम दिया गया। तारों से निकलने वाली रोशनी के वर्णक्रम से समझा जाता था कि तारा बना कब, वो कितनी दूर है और उसका टेम्परेचर क्या है। इन्हीं रंगों से ही ये भी पता चलता था कि तारों में से कौन सी गैस निकल रही है और उनमें कौन से रासायनिक तत्व मौजूद हो सकते हैं। तब अमेरिका के एक बड़े वैज्ञानिक हेनरी मॉरिस रसेल तारों की रोशनी के वर्णक्रम को सुलझाने में लगे हुए थे। रसेल को लगा कि प्लांक, बोहर और आइंस्टीन के विकिरण एवं क्वांटम यांत्रिकी संबंधी नियमों से तारों की रचना को समझने में मदद क्यों नहीं ली जा सकती। इतना तो समझ आ गया था कि रंगों का तारों के तापमान से कुछ लेना देना है, लेकिन इस बात को पूरी तरह समझने में कोई भी भौतिक शास्त्री पूरी तरह से सफल नहीं हो पाया था उस वक्त तक। इसी दौर में मेघनाद साहा ने भारत में इस पर काम करना शुरू किया। उन्होंने ऊंचे तापमान पर आयनीकरण यानी आयनाइजेशन का अध्ययन शुरू किया।
आयनीकरण यानी आयनाइजेशन एक एटम से इलेक्ट्रॉन का अलग होना, उसको कहते हैं। 1919 में कलकत्ता से उन्होंने ये शोध शुरू किया और सिर्फ एक साल में अपने शोध से Stellar Spectra के ऊपर एक बहुत ही महत्वपूर्ण शोध पत्र निकाला और तब उनकी उम्र सिर्फ 27 साल थी। इतना सारा स्ट्रगल और इतना रिसर्च कर चुके थे तब 27 के हुए। अक्टूबर 1920 में कलकत्ता की फिलोसॉफिकल मैगजीन में साहा का शोध पत्र छपा। इस पत्र से उन्होंने आयनीकरण ऊर्जा को आसपास के तापमान और दबाव से जोड़कर दिखाया। इस शोध पत्र के छपते ही साहा विज्ञान जगत में रातों रात फेमस हो गए। हेनरी मॉरिस रसेल ने इस शोध पत्र को पढ़ा तो उन्हें समझ आया कि साहा की इक्वेशन Stellar Spectra को सॉल्व करने की कुंजी हो सकती है। इसके बाद साहा ने दो और शोध पत्र प्रकाशित किए। साहा के पत्रों को पढ़कर रसेल ने अपने सहयोगी को लिखा, आयनीकरण की इक्वेशन से हम जल्द ही तारों के तापमान का पता लगा लेंगे। आइंस्टीन की रिलेटिविटी की थ्योरी को परीक्षण द्वारा स्थापित करने वाले आर्थर एडिंगटन में साहा की इक्वेशन को एस्ट्रोफिजिक्स की 10वीं सबसे महत्वपूर्ण इक्वेशन उन्होंने बताया था। साहा की इक्वेशन जब Albert Einstein के पास पहुंची तो उन्होंने इसे विज्ञान जगत की संसार को एक विशेष देन बताया। वापस भारत लौटकर उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय में न्यूक्लियर फिजिक्स का कोर्स शुरू करवाया। 1931 में उन्होंने Academy of Science of United Province of Agra and Awadh की शुरुआत भी की। इसके अलावा साहा ने इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर फिजिक्स की स्थापना भी की। 1935 में उन्होंने साइंस एंड कल्चर नामक साइंस मैगजीन की शुरुआत की, जिसके जरिए वो लगातार ब्रिटिश सरकार पर हमलावर बने रहे। वैज्ञानिक होने के साथ साथ मेघनाद साहा की जिंदगी का एक और पहलू है। अपने छात्र जीवन से ही वो क्रांतिकारी दलों से जुड़े रहे। Jugantar party के संबंध होने के चलते उन्हें सरकारी नौकरी नहीं मिल पाई। राष्ट्रीय चेतना को जगाने के लिए वो लगातार प्रयासरत रहे। सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने अपनी पहचान बनाई। उन्होंने बंगाल के अकाल, बाढ़ और विभाजन के दिन देखे थे, इसीलिए उन्होंने बाढ़ और विभाजन से विस्थापित हुए लोगों के लिए काम भी किया। उन्होंने बाढ़ के कारणों और उन्हें रोकने का अध्ययन किया। अनेक नदी बांध परियोजनाओं और बिजली परियोजनाओं में सहयोगी बने। इसी के चलते वो आम जनता में बहुत लोकप्रिय हुए और जब पहला चुनाव हुआ भारत का आज़ाद होने के बाद उन्नीस सौ बावन में, पहले लोकसभा चुनाव में कलकत्ता से भारी बहुमत से निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में वो जीतकर लोकसभा भी गए। छात्र जीवन के दिनों से ही विज्ञान की पुस्तकों की कमी को महसूस किया था उन्होंने। उन दिनों भारत में विज्ञान की पुस्तकों का अभाव था। तब विज्ञान की पुस्तकें विदेश से मंगवानी पड़ती थी, इसलिए उन्होंने कई विदेशी पुस्तकों का लोकल भाषा में अनुवाद करवाया, साथ ही किया भी खुद। साथ ही खगोल विज्ञान के ऊपर कई पुस्तकें लिखी और अपनी पुस्तकों को देश भर के विद्यालयों में भिजवाया। राजनीति से भी कभी गुरेज नहीं किया उन्होंने। आज़ादी के बाद की कांग्रेस सरकार की आलोचना में कोई कसर नहीं छोड़ी, छोड़नी भी नहीं चाहिए थी। वो प्रधानमंत्री नेहरू की विज्ञान नीतियों की आलोचना करते थे और उस हैसियत से करते थे कि मैं एक साइंटिस्ट हूं। साहा को लगता था कि नेहरू इंडस्ट्री और वैज्ञानिक संस्थाओं की शुरुआत में जल्दबाजी कर रहे हैं। उन्होंने लिखा कि नेहरू की नीति संभ्रांतवादी है और वो भारत की असलियत नहीं देख पा रहे।
आज ही के दिन यानी 16 फरवरी 1956 को ये महान वैज्ञानिक योजना आयोग की एक बैठक में भाग लेने राष्ट्रपति भवन की ओर जा रहे थे कि अचानक गिर पड़े और हृदय गति रुक जाने से संसार से विदा हो गए। भारत के महानतम वैज्ञानिकों की गिनती में हमेशा मेघनाथ साहा का नाम लिया जाता रहेगा। आज के लिए इतना ही। देखते रहिए The Lallantop और देखते रहिए तारीख, जिसे लिखते हैं हमारे साथी कमल।